नमस्कार दोस्तों कि अगर आपको हमारा कंटेंट जरा भी अच्छा लगे तो कृपया लाइक और सब्सक्राइब करें यह हमें प्रोथ साहित करेगा और भी अच्छे कंटेंट के लिए प्रित्वी लगभग 1670 किलोमीटर प्रति घंटे की रफतार से अपनी धुरी पर घूम रही है यह घूर्णन हमारे दिन और रात बनाने के लिए जिम्मेदार है अगर यह घूर्णन रुख जाए तो क्या होगा आईए इसे चरंदर चरंद समझते हैं अगर प्रित्वी एकदम से रुख जाए तो आप जहां खड़े हैं वहीं से 1670 किलोमीटर प्रती घंटे की रफतार से आगे फेंके जाएंगे यह किसी बड़ी दुरगटना से कम नहीं होगा पूरी प्रित्वी पर सुनामी, भूकंप और विनाशकारी जटकों का सिलसिला शुरू हो जाएगा यह ऐसा होगा जैसे आपकी कार अजानक 200 किलोमीटर प्रती घंटे की रफतार से चलते चलते रुख जाए लेकिन यहां यह प्रभाव पूरे ग्रह पर होगा घूमना बंध होने का मतलब है कि दिन और रात का चक्र समाप्थ हो जाएगा प्रिथवी का एक हिस्सा हमेशा सूरज की रोशनी में रहेगा और दूसरा हमेशा अंधिरे में जो हिस्सा सूरज के नीचे रहेगा वहां तापमान इतना बढ़ जाएगा कि कुछ भी जिंदा नहीं रह पाएगा वही दूसरी तरफ ठंड का ऐसा प्रकोप होगा कि सब कुछ बर्फ में जम जाएगा प्रिथवी के रुकने का असर न सिर्फ हमारे बातावरन बलकि गुरुत्वा कर्शन पर भी पड़ेगा प्रिथवी के घूर्णन से एक केंद्रिय बल उत्पन होता है जो हमें सतह पर स्थिर रखता है जब ये बल खत्म होगा तो महा सागर भूम अध्यरेखा से ध्रुवों की ओर बहने लगेंगे इसका मतलब है कि अधिकांश बड़े शहर जल मगन हो जाएंगे इन सब के बीच हमारा पर्यावरण इतना अस्थिर हो जाएगा कि जीवन बचाना असंभव हो जाएगा पौधे, जानवर और इंसान सब इस बदलाव का सामना नहीं कर पाएंगे तो सवाल ये है कि क्या प्रिथवी का घूमना रुख सकता है वैग्यानिकों का मानना है कि यह असंभव नहीं है लेकिन ऐसा होने में करोडों साल लग सकते हैं धीरे धीरे प्रिथवी की रफ्तार कम हो रही है लेकिन हम इसे महसूस नहीं कर सकते लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है ऐसा हमारी जिंदगी में तो नहीं होगा ये सिर्फ एक रोचक विचार है जो हमें यह समझने में मदद करता है कि प्रक्रति कितनी अद्भुत और संतुलित है तो दोस्तों ये था हमारा रोमांचक सफर प्रिथवी के रुखने की कल्पना का उम्मीद है आपने कुछ नया सीखा होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल ग्यान से रियालिटी को सब्सक्राइब करना न भूले मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए धर्ती को भूमने दो